कि नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब आई होप आल इस वेल स्वागत आपका मेरे चैनल पर साहिल ठागुर जम्मू और आज हम डिसकस करेंगे आपके इस लेबस का जो यह सेक्ड लास लेक्चर कॉपरिटिव सेक्शन पर और इससे पहले हमने सब आलमोस जितना भी कॉपरिटिव सेक्शन का कॉपरिट कर दिया है इसमें पढ़ लिया हमने आज डिसकस करेंगे जो हम हमारा टॉपी चल रहा है कि कॉपरिटिव सुसाइटी को लेकि कौन-कौन से लास बने है और कौन-कौन सी कुमेटी यह दो टॉपिक रहेंगे आज की हो और स्टार करते हैं आज का लेक्षर और इसके बाद जो लेक्टेर आएगा वह भू टाइप मिर का कॉपरिटिव उसको combine कर दूँगा यहां फिर देख लेंगे जैसे भी होगा लेकिन cooperative मेरी तरफ से यह cooperative section खतम है इससे पहले हमने पढ़ा था development of cooperatives in the pre-independence 1947 से पहले cooperative society को लेके कौन-कौन से last बने हैं और कौन-कौन सी committees जो है वो भूठाई गी है ठीक है चार-पांच committees हम पढ़ चुके हैं अगर नहीं देखिया आपने इससे पहले वाला lecture है lecture no.21 वो देख लें उसमें मैंने committees और last जो है वो discuss की है लाज में मतलब था 1904 वाला एक्ट और 1912 वाला एक्ट यह काफी important है वो हमने अल्री डिसकस किया आज की date में आज जो पढ़ेंगे हम development of cooperative in the post-independence era में मतलब हो गया 1947 के बाद कौन-कौन सी यह काफी important है और काफी दियान से देखना क्योंकि तीन-चार question यहीं से निकलेंगे कमेटी और साथ में कुछ लाज आएंगे ठीक है सबसे पहरे डिसकस करते हैं हुआ क्या एक्ट्व में क्या है कि जो cooperative बनी जब देश अजाद हो गया था उसके बाद first जो five year plan था यह आपको बताना चाहिए first five year plan कब बना ठीक है 1951 से लेखके 56 politically important है लेकिन इसमें cooperative के लिए क हैं जब independence मिल गए थी देश को इंडिया को तो उन्हें प्लानिंग की की cooperative society के लिए हम कौन-कौन से ला सकते हैं और कौन-कौन सी development ला सकते हैं cooperative को लेके और उन्हें एक आउट प्लान किया कि हम cooperative जो vision of the cooperative in India है उसको कैसे rationalize करें और कैसे हम emphasize करे cooperative को लेके और उन्हें को प्रैफर करेंगे तांकि organization और economic development of the cooperative हो सके ओके और इन्होंने काफी important और क्या रहा है इनका इनका यह important जो रहा कि हम सैट करेंगे क्या setting up of urban cooperative banks, industrial cooperative of workers, consumer cooperative, housing cooperative ठीक है और यह काफी important इन्होंने जो है वो start किया ठीक है फर्स्ट फाइव इयर प्लान में, okay, मतलब starting में ही देश में यह cooperative का जो system में यह start हो गया था, इंडिया में, okay, और उन्हें यह भी बोला कि हम training देंगे, education देंगे, किसको cooperative society को, यह उन्हें फर्स्ट फाइव इयर में ही बोल दिया, जैसे independence मिली देश को, constitution बन गया था, 26 ज जार हो कि enactment में ही हो चुका है, ठीक है, और यह constitution के बाद वाली चीजी हो रही है, first five year plan में, यह वोला कि cooperative पे हम ज्यादा focus करेंगे, फिर एक committee बठाई गई और यह committee काफी important है, और यह आपको पता हो चाहिए कि कौन सी committee जिसका नम है, गर्वाल committee, ठीक है, गर्वाल committee इसको क कमेटी जो बनी, इसको बाटरशाय development बोलते है, बाटरशाय development जो है, initiative जो है, माना जाता है, इसको, ठीक है, यह किसके दोरा appointment की, government of India के, अभी तक जितने भी पढ़ रहे थे, हम कोन से पढ़ रहे थे, British government के दोरा, यह है, पहली committee, जो की government के दोरा, Indian government के दोरा, ठीक है, सब स गई है, उसके बाद की committee है, समझ गए, यह काफी important है, इसलिए, अब इनने report जो summit की, यह 1951 में, और 90, पॉइंट कब की, 1951 में, और report कब दी, इनने, 1954 में जाके, अब इनने recommendation क्या दी, जो काफी important है, हमारे लिए, ओके, ठीक है, उनने क्या-क्या recommendation दी, वो important है, अब इनने का क्या किया, मेसली, जो union government था, union government जो थी, एट टाइम, नेरू के टाइम में, इनने क्या किया, जो imperial bank of India था, imperial bank of India, ठीक है, उसको convert कर दिया, state bank of India में, और यह economy में भी आ सकता है, ठीक है, 1955 में, तो imperial bank of India को, SBI में convert कब किया, ठीक है, 1955 में, यह भी important है, ओके, यह major recommendation, अब किया, क्यों, यह चाहते थे कि हम, जितना भी है, cooperative को लेके, उनको अगर credit देना पड़े, यह loan देना पड़े, वो काम भी हम कर पाएं, ठीक है, इसके बाद उनने एक और काम किया, वो किया, इसी दुरान, जो इनकी recommendation थी, ओके, national cooperative development and warehousing board set up किया, ठीक है, यह काफी important है, इनकी recommendation के base पे, ओके, और इसको, RBA को भी amendment किया, तांकि यह active role play कर सके, ठीक है, reserve bank of India पता है, आपको की, 1934 के act के थुरू बना है, और 1935 में, RBA की establishment हुई है, ठीक है, इसको भी amendment किया गया, ठीक है, इस committee की recommendation के बाद, तांकि हम active role जो है, वो play कर सके, किसके लिए, cooperative credit institution के लिए, cooperative credit institution मतल हो गया, कि credit जो है, loan जो है, cooperative society को भी provide करें, RBA के through, ओके, पहला काम क्या किया है, इस committee की recommendation पे, imperial bank को convert किया, SBA में, 1955 में, और RBA जो bank है, ठीक है, reserve bank of India, इसको मैंड किया, कि तांकि यह credit जो है, वो किसको दे सके, cooperative society को, ठीक है, 1953 में क्या हुआ, government of India ने, reserve bank, और किसा, jointly constituted central committee for the cooperative training to establish necessary training facility for the cooperative personnel, जितने भी cooperative के personnel थे, ठीक है, उनको, क्या कर दी, training जो है, पो provide करने, start कर दी, government of India और RBA ने मिलके, ठीक है, आल इंडिया cooperative union बनाई गई, and the state cooperative union were entrusted with the training of a member and office of the variable for the cooperative organization, क्योंकि cooperative bank बनाने थे न, उनने, okay, cooperative bank बनाने के लिए, आपको, सबसे पहले, जितने भी personal lane के, जितने भी, इनके मेलब bank के, जो, implies होंगे, ठीक है, उनको सबसे पहले training चाहिए, कि कैसे कैसे, देश में चलना है, त कि कैसे financial, जितने भी, ट्राइशन है, या फिर, जितने भी rules and regulation, उसको कैसे चलाना है, तो उसके लिए, government of India ने help ली, RBA की, और ये start किया, okay, ये, इस committee की recommendation के बाद, ये काफी important है, गरवाल committee क्या है, उसका, पूरा नाम क्या है, popularly known is, All India Credit Service Society, okay, lecture को end तक देखना, क्योंकि इस में से कुछ आये नहीं, okay, second five year plan जो है, 9056 और 61 के बीच में रहा, ठीक है, इस time में किसकी गोर मट थी, नेरू साब प्रदान मंत्री है, आपको पता होना चाहिए कि, longest prime minister है, 17 years तक, okay, उसके बाद इंदरा गांदी, नेरू के बाद, इनकी बेटी इंदरा गांदी, उसके बा मोदी साब, okay, मोदी 2.0 चल रहा है, न, okay, second five year plan में क्या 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 किया है, उनने, this plan ये वला, ठीक है, इस प्लान में, पांच साल के प्लान में, इनने गोर्मेंट अफ इंडिया का जो प्लान था, five year का, उनने ये किया, emphasize building up of cooperative sector as a part of scheme of plan development as being one of the central aim of national policy, तो central government का जो aim रहा की national policy के वेस पे, कि हम cooperative society को काफी क्या करेंगे, काफी improvement करेंगे, उनकी help करेंगे, the plan drew up program of cooperative development based on the recommendation of all India rural credit survey committee, ये वो ही है, गरवाल committee, ठीक है, गरवाल committee, इसी के बेस पे, इनने जो recommendation दी थी, उसी के बेस पे ये क्या करेंगे, अगले पांच साल में, अगले इसी तरह की policy लाएंगे, ठीक है, ये काफी important committee, अब इनने क्या किया, NDF, NCDF, जो है, इसको set up कर दिया, ठीक है, तो ये किस, आपको पता होना चाहिए कि NCDF, कौन से five year plan में बना है, ठीक है, इसकी full farm भी पता होना चाहिए, national cooperative development fund, okay, was also established by the central government during this period to enable state to borrow the purpose of subscribing shares, capital of non-credit cooperative institution in the country, ठीक है, कुछ नहीं एक development fund बनाया, ताकि cooperative को national level पे पैसा मिल सके, ठीक है, गोवर्मेंट की तरफ से, okay, क्योंकि जब तक government, देश अभी अभी नया नया, देश को नहीं अजादी मिलिए, ठीक है, independence मिलिए, जब तक देश की government, जो है, cooperative society को help नहीं करेगी, autonomous पी है, सब कुछ है, लेकिन starting में कहीं government का role रहता ही, रहता है, आज की date में भी जो funding होती है, government की तरफ से, ठीक है, fund जो है, पैसा जाता है कहा, cooperative society को, ठीक है, आल्दू cooperative society जो है, वो अपने member की थूँ चलती है, बट कहीं नहीं government का role रहता ही है, ठीक है, आपने याद रखन प्लान में, 1961 से लेके, 1969 में, ओके, इसमें तीन प्रदर्मांत्री आगे, एक नैरु साब, और एक दूसरी जो यह ताशकान में, जिनकी death होगी, क्या नाम था, लाल बहादुर शास्त्री, ओके, शास्त्री साब थे, उसके बाद आगी, इंद्रा गांधी, ओके, तो पांच फाइव एर प्लान ठीक है, तो थर्ड फाइव एर प्लान था, इसने क्या सिजेस्ट किया, इउनने में फोकस किया, कोपरेशन शूड बीकम प्रोग्रेसिवली, और प्रिंसिपल बेसे आफ और अर्गनेशन इन ब्रांचिस आफ एकनोमिक लाइफ, एरिकल्चर, माइनर इ 62 में चाइना के साथ, तो काफी इन ने फोकस इदर किया और डिफेंस पे कम फोकस किया, ठीक है, एर देट टाइम, तभी तो चाइना के साथ फिर पता ही आपको क्या हुआ, इवन दा मीडियमें लाज इन इंडस्टीज एंड इन ट्रांस्पोर्ट एन इंक्रीजिं रेज साफ एक्टिविटी वर अंडर्टेकर अन कॉपरेटिव लाइन्स, ओके अब इसी दुरान में कुछ, हम 60 के बीज में देखते हैं कि 90, 60 और 70 के बीच में कुछ नैशनल लेवल पे इंस्ट्यूशन बनाए गये थे, ठीक है, क्योंकि देखो, आपके सलेबस में डिवैलमें है, अब मैंने बताया कि नैशनल इंस्ट्यूशन, 1960 और 70 के बीच में कौन-कौन से बने हैं, वो सबसे पहले जो है, एरिकल्चर री फनाइन्स कार्परेशन वा सेट अप, तो यह पता हुने चाहिए, यह कब सेट अप हुआ, 1962 में, ओके, गोर्नेर आप इंडिया टो यही जाके आगे बाद में क्या बनेगा, एरिकल्चर री फनाइन्स कर्परेशन जाके बाद में नवार्ड बैंक बनेगा, एन ए बी ए आ डी, ओके, याद करना है आपने, कि नवार्ड से पहले बैंक कोई था, देश में जो की, किसको रूरल एरिकल्चर को पैसा दे रहा तो यह सेट अप हुआ था, 1962 में, और इंडिया और यह क्या प्रवाइड करते थे, लांग टर्म लोन्स तूदा कॉपरेटिव्स थूरू सेंटर्ड, सेंटर्ल, लैंड, मॉट्गेज, बैंक के थूरू, बस इतना ही आखना ही है, कब सेट अप हुआ और लांग टर्म लोन प्रवाइड करते थे, ठीके, इसके बाद एक और बाड़ी बनाई गई, ठीके, 1962 के बाद, 1963 में, जो काफी हमने डिटेल में भी पढ़ा है, और आपके स्लेबस में भी है, नेशनल कॉपरेटिव डेवल्मेंट कार्परेशन वाज एस्टेबलिश ऐस स्टैचूटरी इसके बाद में नाम चेंज हो गया नवाड़, ठीके, इसके बाद में नाम चेंज हो गया है, ठीके, एक NCDC जो आज भी NCDC है, सिर्फ इसमें एक्ट जो आया था, इसमें क्या है, एमेंडमेंट आएगी, जो एमेंडमेंट आएगी वो टाइम टू टाइम हम पढ़ेंगे जैसे आएगी आगे, अब क्या हुआ कि इसी के बेस पे एक और नेशनल लेबल पे बाड़ी बनाई में, इसकी फूल फाम भी पता हो नहीं चाहिए, ठीक है, यह किस के बेस पे मनाया गया, अनान्द पैटरन आफ कॉपरेटिव इन दा मिल्क थूआउट दा कंट्री, ओके, तो नैशनल लेबल पे बाड़ी कौन सी है, मिल्क को लेके, नैशनल डेरी डेवलमेंट बोड, इसके बारे में आपको पताना चाहिए, इसकी फूल फाम भी पताना चाहिए, नैशनल कॉपरेटिव यूनिन आफ इंडिया भी बनाई गी इसी दोरान में, ठीक है, यह डेवलमेंट में आता है, जो आपके सलेबस में, ठीक है, इसमें किया क्या गया, 1967 में, मेहता नैशनल इस्टूट आफ कोपरेटिव मेनेजमेंट बस सेट अप इन पूने, 1967 में किया हुआ, एक मेहता नैशनल इस्टूट आप कोपरेटिव मेनेजमेंट सेट की गई, कहां पूने में, ओके, ग्रोथ आफ कंजूमर कोपरेटिव आप इस पेरिट सेमिल्टन इसलिए ग्रोथ आ इसाथ मेंदेवल्मेंट बस आफ आज हा आए ऑन्थ आफ आउन्च आउनसो एक सेलरेटिड और रूरल अलेक्ट्री अपरेटिव बनाई गयी अच्छनika और इसके साथ में प्रोगराम ब्रम्टराः पौल्टरी फिश्री लेवर कौकरेटिव वर आल्सो सेट ओक इन्द्रागांदी के टाइम में है एक क्या क्या इसमें कोई कास व्य ठीयallows की KP लेकिन या कास यसे लिए इसलिए कमेटी मिर्दा नहीं है इन ने क्या बोला वो आपके लिए important है ठीक है यंदे बोला कि कि दियर मस्क भी स्टंडर्ड ठीक हम्द कर सकें कि कौन सी कौपरेटिव सोसाइटी जो है जैनियून नैस है जो cooperative legislation थे most of the states के उनको क्या किया amendment की गई ठीक है और क्योंकि जो जो cooperative ना destroy कर रही थी autonomous और democratic character of the cooperative कुछ society थी उसमें democratic character क्या हो गया elected by the people for the people उसमें लोग जो है अपनी मर्जी से नहीं आ रहे थे लोग मतलब हो गया कि कही ना कहीं MLA का रोल था कहीं MP उसके थे उनने cooperative society बनाने स्टार्ट कर रही थी लेकिन गरीव लोगों का काम फिर नहीं हो रहा था तो main जो service motive था वो नहीं हो रहा था कहीं नहीं हो रहा था और उसी को लेके और autonomous मतलब independence नहीं थी कहना कि political जो interference थी वो काफी ज़ादा थी इसलिए इस committee ने recommendation किया कि जो जो committee काम नहीं कर रही है डंक से उनको बंद करो और जो सही से काम कर रही है उनको चलाओ ये recommendation इस committee ने दी कि जो genuine वाली है उसको रखो जो destroy कर रही है democratic character को वो जहां फिर autonomous को independence को तो उसको बंद कर दो ठीक है अब इसमें क्या बोला नहींने ये बोला कि ये वाली जो committee है based on the recommendation of the expert expert group appointed by the planning commission 1972 ठीक है कि structural reform जो है वो structure reforms of the cooperative were envisaged अब इसमें हुआ क्या plan recommended farmer service cooperative society के बारे में बोला ठीक है farmers subsist cooperative society के बारे में बोला ओके six five year plan में क्या हुआ ये काफी important है क्योंकि आपके syllabus में भी है और ये पतो नहीं चाहिए इसमें सिर्फ एक ही याद रखना है आपने six five year plan में क्या हुआ plan recommended setting up of primary agriculture credit society ठीक है कि bank वो बनाने है कौन से village level पे जो काम कर सके है ठीक है और ये आपको बताना चाहिए कि जो pack से आपके syllabus में भी दिया है जो pack जो है ये किस five year plan के time था six five year plan के time में recommendation दी थी यह इतना ही इसके बारे में पता होना चाहिए कि जो pack जो है आपके syllabus में वो किस की recommendation पे कौन से five year plan की recommendation के base पे बनाया गया था next जो है ये तो आपको पता है ये नवाड act इसके बाद क्या हुआ 9081 में पहुंच गया हम अब इस दुनार में क्या बना नवाड बना और ये आपको पता है कि 9081 में पर्लमेंट ने act पास किया और 9082 में setup कर दिया बैंक को ठीके एक्चल में इससे पहले कौन सा था जो हमने अभी discuss किया था पहले अब इसको बड़े ध्यान से पढ़ना है जितनी भी लाइने लिखी है तुपरवाइड री फनेंस पोर्ट तुदा कॉपरेटिव बैंक जितने भी कॉपरेटिव बैंक है उनको री फनेंस करना उनको पैसा देना क्यूंकि नवार डिरेक्ट लोगों को पैसा नहीं देता इंडिर्क्त लेंडिंग करने मतलव यह हुआ कि नवार डेगा पैसा कोपडिव बैंक को ठीकлюकरी कॉप्रेटिव बैंक और पीर लोगों को पैसा हो पैसा estasuk तो अग्हार पैसा को डिर्क देता आरभी फ्यास को डिर्क नहीं देता है यह क्वा करते यह रेक्ट ऊ-पेसा ति नहीं को देते हैं ते our a否 चुका है और जो कर एक पीएसिंग भी आ सकता I ओके नेक्स यह तो हम काफी डिटेल में पढ़ेंगे नवाल के बारे में जो पढ़ लिया हमने पढ़ेंगे किया है यह हमने पढ़ी लिया है ओक यह भी काफी इंपॉर्टन क्यूं है क्योंकि Multistate Cooperative Society Act पहले तो बना था 1942 में ठीक है Multistate Cooperative किसके में कमेंडेशन किया था वो भी आपको पता है किसने बोला था कि cooperative society को लेके Multistate Cooperative Society का Act आना चाहिए 1942 में लेकिन अब जो हमारा देश है तब वो British India था अब इंडिया आ गया ठीक है तो इस टाइम में Multistate Cooperative Act जो है 1984 यह लाया गया ठीके अरलियर Multi-Unit Cooperative Society Act of 1942 वास रिपेल बाई दा डिस एक्ट रिपील मतलो गया इसको रिमूव कर दिया गया ठीके रिपलेस कर दिया गया ठीके तो आपको किया याद करना है कि यह जो एक्ट है 1942 वाला एक्ट था ब्रिटिश में सि-फॉर में था के इसको लिपेल किया गया बस इतना ही इंपॉर्टन ठीके बाकिस के provision हम पढ़ेंगे आगे, ठीक है, इतना ही काफी है, अब पढ़ना आपने की RBA ने एक committee बठाई थी, ठीक है, RBA में, एक committee बठाई थी, sorry, RBA की recommendation पे एक committee बठाई थी, वो important है, काफी ज़्यादा important है, वो आपने देखनी कौन सी committee, ठीक है, उसका नाम है agriculture credit review committee, ठीक है, A.M. खुसरो, ठीक है, अब ये क्यों बठाईगी, उनने ये बोला कि देखो भाई, agriculture और rural credit में कोई problem तो नहीं आ रही है, ठीक है, क्योंकि नवार भी था, नवार भी पैसा किसको दे रहा है, नवार जो है, rural area और agriculture को पैसा दे रहा है, लेकिन RBA ने committee बठाई ता कि देखो कि actual में क्या, actual में लोगों के पास पैसा पहुंच रहा है या नहीं पहुंच रहा है, और क्या-क्या problems जो है, banks face कर रहे है, agriculture, rural credit के लिए, ठीक है, तो वो ही इनने recommendation दी, ठीक है, किसने, professor A.M. खुसरो, आपको याद होना चाहिए, कौन सी committee, agriculture, credit, review committee, और chairman कौन है, professor A.M. खु गी थी, committee recommended that eighth plan should be become the plan for revival after week agriculture credit society, okay, next, जो है, model cooperative society, 1990, ये वी important है, ये आपने बताना है कि कि किस expert committee के अंडर बठाई गी थी, ये, model, model जो है, किस expert committee ने इसको recommendation किया था, तो इसको chairman जो थे, chairmanship किसके पास थी, चोदरी बरहम परका, sorry, चोदरी बरहम परका, जो है, इनके अंडर थी, okay, was appointed by the planning commission to make a rapid review of the board status of the cooperative movement, और suggest further direction and finalize the model cooperative society, ठीक है, model cooperative society कैसी रहेगी, उसके लिए act बनाना है हमने, तो वो आप बताएं, ये committee बठाएगी, ठीक है, चोदरी बरहम परकास जो है, ये committee बठाएगी, किसके दोरा, planning commission के दोरा, ठीक है, कि आप आज की date में, model जो रहेगा, वो कौन सा रहेगा, actual में इनका जो model रहता है, वो same रहता है, जो Rossdale model है, ठीक है, क्योंकि ये अभी वो time नहीं है, कौन सा, 1995 ICA amendment, ठीक है, वो इसके बाद आएगा अब, ठीक है, उसकी recommendation भी डालेंगे, ये बाद में डालेंगे, अब इस committee ने जो है, अब इसमें याद क्या करना है, ये जो committee का नाम है, और इसको chairmanship कोन कर रहे थे, model cooperative society act के दुराने में, बस इतना काफी है, और इसने summit का भी report की, 1991 में, इस टाइम में क्या ओ रहता LPG, ठीक है, policy, किसने लाई, डाक्टर मनमोन सिंग ने, ठीक है, liberalization, privatization और globalization policy, ठीक है, और इनने draft किया, model for cooperative law के लिए, और circulate किया, ये जो model है, ये cooperative society को लेके, ठीक है, कि ये ही model जो है, सब जितनी भी cooperative society है, आज की date में, इसके बाद जो है, इस model के base पे चलेंगी, कुछ provision द हर एक state में, इसी के base पे चलेंगी, ठीक है, draft model law was circulated to all the state government for the consideration and adoption at state level, ओके, liberalization हुई, मैंने बता दिया पहले 1990 में, क्योंकि economy हमारी open हो चुकी थी, ठीक है, 8th 5-year plan में क्या बोला है, ये काफी important है, 8th 5-year plan में क्या बोला गया, 8th 5-year plan जो था, ये था 1992 और 1997 के बीच में, ओके इनने जो emphasize किया, वो किया कि हम cooperative moment जो है, ठीक है, उसको इस तरह से build up करेंगी तांकि वो self manage हो सके, self regulated हो सके, self reliant institution set up हो सके, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा हम autonomy दें और democratization of moment, देखो, ये अगर आप देख रहें ना, अगर दियान से, तो ये कही ना कहीं, जो ICA की amendment के seven principle है ना, almost same adapt किये हैं, देखो, autonomy ये उदर दिया, democratic character वो भी दिया है, self management ये भी दिया है, self help ये भी दिया है, तो ये सारे वो ही रहेंगे, अब इसी के base पे ये parallel cooperative legislation चलेगी, ठीक है, किस ये प्लान, 1992 और 1997 के base पे parallel cooperative legislation जो है, हर एक state में अपनी अपनी, ये काफी important है, parallel cooperative legislation, हर एक state, इंडिया में जितनी भी state है, वो अपने अपनी state में, अपने अपने लाज जो हैं, वो बनाएंगे cooperative society को चलाने के लिए, इसी दोरान में, J&K ने भी अपना, क्या के बनाया, self-aligned cooperative act, 1999, ये वो ही है, क्योंकि देश में ऐसा चल रहा था न, अगर आपने स्लेबर्स को ध्यान से देखा है, तो वहां पे लिखा है, self-religned cooperative act, तो ये वहीं से लिया गया है, इंडिया में ऐसा चल रहा था, कुछ G&K में special कुछ नहीं हो रहा था, तो ये, ये जो प्लान था, इन ने लिखा हुआ है, self-managed, self-regulated, self-reliant institution को set-up करना है, तो इसी के बेस पे जमो कुछमीर ने भी set-up किया था, ओके, अब ये ये जो parallel cooperative legislation था, ये 9th plan में चला, 1997 से लेके 2002 में, ठीके, इस जुरान में हुआ क्या, since cooperation is a state subject and recognizing the difficulty in having the existing cooperative act amended on the lines of model cooperative act, देखो इसे पहले 90 में model cooperative act बना और जैसे model cooperative act बना, तो central government ने सब को बोल दिया, हर एक state को कि आपने, जो हमने, देखो, ये, just wait, ये, ये बहला, कि central government ने ये, ये chairman, sorry, ये जो committee है, ठीके, इनने कुछ recommendation दी, इनने submit कराई, इनने बोला कि ये वाला model रहेगा, और हर एक state में distribute कर दो, कि हर एक state जो है, अपनी अपनी state में ऐसा, ऐसे laws लाज लाएंगे, जो इस model पे लिखी होंगे, जो इस law पे लिखी होंगे, draft model पे, वो ही ये accept करने वाले हैं, इधर, हर एक state में, ठीके, और वो ही चीज़ बोली जा रही है, कि अपनी अपनी state cooperative act जितने भी हैं, उसको amend करो, किसके बेस पे, model cooperative act के बेस पे, जो कब आया, 1990 में, उसके बेस पे हर एक state को चलना होगा, अब जो self-reliant cooperative का मतलब क्या हुआ, ठीके, self-reliant cooperative का मतलब ये हुआ, इस generally defined as those which have not received any assistance from the government in the form of equity, contribution, loans or guarantee, ओके, ये वो cooperative organization रहेंगी, जो की government से ना loan की farm में, ना contribution, ना equity या guarantee के साब से पैसा लेंगे, उनको बोलते self-reliant, ठीके, self-reliant का मतलब हो गया, आतम नेरवर, जो खुद बाखुद चलती हैं, ओके, तो आपको एक idea हो गया, कि जम्मो किश्मीर self-reliant act का मतलब क्या हुआ, कि वो cooperative organization, वो कौन सी होगी, जो अपने आप चलेंगी, उसमें government की कोई funds, पैसा बहुत कम ही आएगा, ठीके, जब J&K cooperative act 1989 पढ़ेंगे, उसमें क्या आएगा, उसमें आएगा कि, yes, there is some funding from the government, लेकिन इसमें आतम नेरवर बनना है आपको, आपको खुद ही करना है, आपको पढ़ाई करने हैं, आपको ख यह इसलिए क्योंकि J&K cooperative act 1999 वाला भी इसी में आया, और यह और भी state थी जिनोंने, कितनी state थी, nine state थी, ठीके, nine state थी, आंदरापर्देश, मद्यापर्देश, बिहार, J&K, ओडिसा, करनाटका, जहारखन, 36गर्ट, और नाचल परदेश, जिनोंने parallel cooperative act बनाए, ओके, कमेटी के वेस पे थे, चोदरी भरम प्रकाष कमेटी, जब अब जमुकश्मीर self-reliant act पढ़ेंगे ना, तब भी यह कमेटी आएगी, इसलिए मैंने objective भी काफी सारे book में भी दिये हैं, और ऐसे भी, MC को जो मैं डालूँगा, इसी के वेस में डालूँगा, ओके, यह काफी self-reliant act वो बन गया, जमुकश्मीर की, ठीक है, और अधर स्टेट में भी, mostly nine states थी, जिन्नोंने parallel cooperative act पास कर दिये थे, इस तरह से इसके बाद, अब क्या आएगा, 2002 में, आपको पता, 2002 में जमुकश्मीर में भी rules आएं, आए ना, इंडिया में कुछ हो राए, इसलिए, वहा एक चीज देखनी है आपने, 9042 में multi unit cooperative society आई थी, ठीक है, 1984 में multi state cooperative act हुआ आया था, इसी को amendment किया 2002 में, ठीक है, ये वला act, same multi cooperative society वला कि एक से ज़ादा state में अगर cooperative society चलेगी तो कैसे चलेगी, कौन उसको control करेगा, center register या फिर state का register, ठीक है, और बहुत सारी changing जो है, वो रह इसमें तो, इसी को मैंड किया इधर, इसी को मैंड किया इधर, समझ गे, ये इंडेपेंडेंट्स मिलने से पहले, इंडेपेंडेंट्स मिलने के बाद ये वला act बना, multi state cooperative के लिए, और ये अब 12 से, 2002 में, इसके बाद करेंगे, 2011 में, ठीक है, इसके बाद अभी 2021 में, Supreme Court न जो भी amendment हुई है, 97 लेकिन एक दो पार्ट उसमें से कुछ ड्रीड किया है, वो किया किया है, जब lecture आएगा, 97 वली, वो हम discuss करेंगे, ठीक है, बस इसमें ये याद करना है कि आपने, कि multi state cooperative act जो था, enacted in 1984, was modified in 2002 में, ठीक है, अब क्यों modify किया, दला प्रवाइडिड ग्रेटर autonomy to the cooperative in their decision making process, और nomination of the government representative and the board was also reduced, कहना है, मतलो है कि इसमें जितने भी nomination थी, government की तरफ से जितने भी representative होते थे, उसको भी reduce कर दिया, ठीक है, बस ये काम किया, कि जितने भी board में, जितने higher authority होते है न, cooperative society में, उसको reduce कर दिया, government की तरफ से कोई member नहीं रहेगा, ओके, ये काम किय है उन्होंने, फिर national level पे cooperative policy लाई, ठीक है, ये काफी important है, और ये याद करना है कि, देखो एक तो year याद जुरूर होने चाहिए, जिसे multi-state cooperative society act 2002 है, इसे पहले का बाई 1984 में, इसे पहले का बाई 1942, ये याद होने चाहिए, policy का बाई, इनने क्या किया, amendment की और क्यूं किया, अब ये क्यूं किया है, इसके मैंने aims बता दिया, अब national cooperative policy का बाई, 2002 आपको याद होना चाहिए, ठीक है, और इसके बाद इसने क्या किया, objective क्या था, वो भी मैंने लिखा हुआ है, अलग color में ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है, all round development of cooperative in the country, अब इसने क्या क्या किय वो काफी important है, ये देख लेना, just wait, ये वाला, अब उन्हों क्या किया, कौन सा, 2002 वाली national level पे policy, अब नेशनल लेवल पे policy है, तो इसके objective बन सकता है, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए, इसमें क्या किया है, उन्हें प्रवाइड, इट प्रवाइट्स, cooperative with the necessary sport, encouragement and assistance, to encourage functioning as a autonomous, self-reliant, democratically managed institution, accountable to their members, making a significant contribution to the national economy, ये बात ने इन्होंने बोली, और इन्होंने एक और काम किया, वो ये किया, based on the recommendation, made on the conference of the state of minister and the corporations, government of India, in 2002, constituted a ministerial task force, तो ministerial task force जो है, वो भी बनाईगी इसी दुरान में, ठीके, formulated a plan of action implementation after national cooperative policy, एक बनाईगी body, जिसका नाम था ministerial task force, और इनका काम क्या था, कि आपने implement करना क्या, national cooperative policy, बस ये जो policy lie है हमने, इस policy में ये जे characteristic लिखे हैं, कि cooperative society जो भी चलेगी, वो autonomous होगी, वो self-reliant होगी, democratically होनी चाहिए, accountable भी होनी चाहिए, और जितने भी member है, वो खुद ही decision, ले cooperative society को ले के, ठीके, और एक meeting बठाई, और एक ministerial task force बनाई, ताकि आप implement करो, cooperative policy national level पे, ओके, अब इस task force ने क्या suggest किया, इन ने ये suggest किया, कि एक single law होना चाहिए, instead of parallel laws, parallel laws जैसे 99 वाला, जमो किश्मीर का है parallel laws, ठीके, ये नहीं होना चाहिए, सिर्फ एक किला होना चाहिए, अब लागू हुआ नहीं हुआ, वो बाद की बात है, लेकिन उनने बोला है, तो आपको पता होना चाहिए, ओके, और इसके बाद साथ में इनने ये बोला कि, कौन से वाला, ये वाला, जस्ट वेट, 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 ये जो मिनिस्टियल टास्क फोर्स थी, ठीके, इनने ये बोला कि, जितनी भी कॉपरिटिव सुसाइटी है, इसमें क्या है, पॉलिटिशन गुस जाते हैं, पॉलिटिशन जहां भी गुसेंगे, वो त्वाई करेंगे, ठीके, वो अपना पर्सनल इंट्रेस्ट देखेंगे, कॉपरिटिव सुसाइटी को नहीं चला सकते, क्योंकि ये गरीब लोगों के लिए चली है, और आल मेंबर इन अडर तो डी पॉलिटिशाइस कॉपरेटिये, मेंबर आफ पार्लिमेंट और मेंबर आफ लेजिसलेटिये, असेम्बली शोड नाट अलाओ तो होल्ड आफिस आफ एनी कॉपरेटिव सॉसाइटी, समझ गे ना क्यों, क्योंकि ये गड़बड ही करते हैं, जहां जाते ह अगे क्या है, कमपनी एक्ट जो है, 2002 में आया, इसके बाद वाला, अब ये कमपनी एमेंडमेंट एक्ट 2000 क्यों आया, आप आपको ये पताना चाहिए, कमपनी एक्ट जो आया था, ये दो, स्वरी, उनी, 9056 में आया था, ठीके, कमपनी कोई भी कमपनी है, उसको करना पड़ता है, 1956 के अंडर, कमपनी एक्ट के अंडर, लेकिन इस कमपनी को भी क्या कर दिया गया, अमेंड कर दिया, 2002 में, इसके बाद, इन फैक्ट ये 2013 में फिर से, आज की डेट में कमपनी एक्ट जो है, 2013 वाला आ गया है, लेकिन ये आपको बदाना चाहिए, कि ये इ 2056 को क्या करना चाहिए, मैंने करना चाहिए, चेंजिंग करनी चाहिए, ठीके, इसी के बेसिस पे, इसी कमेटी के बेसिस पे, क्योंकि जितनी भी कमेटी है, ये आपको नाम और चेर्मेंशिप पता होनी चाहिए, क्योंकि सलेबस में मैं चेन है, जब कमेटी तो कमेटी तो इसमें आल्दू बुक में और ज़्यादा होगा और यह तो फर्स्ट एडिशन था अब सेटिड एडिशन बुक का इसमें काफी ज़्यादा होगा ठीके सेटिड इडिशन कब आएगा वो मेरेको भी नहीं पता भी ठीके लेकिन जब तक जेके पी एसिटेंट रेजिस्टर का अग्जाम होगा तब तक मेरी ही बुक चलेगी ओके बस एडिशन चलता रहेगा सेकिंड फॉर्थ फिप्थ जो भी है ओके अन्दा बेसे आफ रिकमेंडेशन अफ तो कॉमेटी दा प्रड्यूजर कंपनी बिल बाज इंटर्डूजन पार्लिमेंट बस यह इसमें कुछ न देख लिए इमपार्टन है यह नहीं बस इसमें कमेटी का जो नाम है वो पता माश्य चाहिए कि किस के चेर्मेंड्शीप पे इसको अमेंड कर दिया गया है ठीक है फिर इसके बाद जो ऐन सीडी सी ठीक है इसको काफी वार अमेंड मेंड कर दिया गया है नैशनल कोपरिटी बैंक है आरबी है यह आपके अकॉनमी स्टांग हो जाए और इसमें दोजाद दो मैं आया यह अमेंडमेंट इसमें क्या किया वह देख लेना इसमें वसे बताई देता हूं आप क्या देखोगे इसमें क्या किया live stock को भी include किया industrial activity और इनको पैसा देंगे बस सिधी सी बात है कि जितना भी live stock रहेंगे ठीक है जिसे poultry farm है ठीक है यह ना poultry farm को भी पैसा देते हैं जिसे जमु कश्मीर को देते हैं या फिर कॉपरेटिव सोसाइटी होती है उनको डिरेक्ट पैसा देते हैं वह आगे पॉल्ट्री फार्म बगेरा चलाते हैं ठीक है तो गवर्मेंट का फंड मिलता है वही इंक्लूड करने के लिए उन्होंने यह एक्ट लाया ठीक है बस इसमें यही था बाकी ड एंसीडीएफ बना ठीक है नैशनल कॉपरेटिव डिवेल्मेंट फंड यस यह हुआ अभी इनका टार्गेट क्या था कि फार्मर को हम पैसा जाद से जादा प्रवाइड करें थर्ड फाइव यह प्लान में किया हुआ एंसीडीसी को बनाया गा नैशनल कॉपरेटिव बस मैं इसके रिकमेंडेशन दे दी ठीक है फैक्स हो गया प्राइमरी एरिकल्चर क्रेडिट सोसाइटी मतलब हो गया कि विलेज लेवल पे बैंक बनाएंगे जिसमें हम पैसा परवाइड करेंगे विलेज लेवल पे ओके इसके बाद हमने पढ़ा कि माडल कॉपरेटिव कॉपरेटिव एक्ट जो आया 1990 में आया और यही माडल जो है देश में हर स्टेट को बेजा गया कि यही माडल आपने यही परविजन अपने अपनी कॉपरेटिव सोसाइटी में रखने है Caолж तांकि रैफरेंस के लिए और कैसे मेनेज करना Ca horrपरेटिव सोसाइटी को ठीक ह उसी के बेस पे चलती है फिर National Cooperative Policy आई और उनने Ministerial Task Force बनाई उनने बोला कि MP और MLA को नहीं गुसना चाहिए Cooperative Society में यह जहां जाते हैं वहां दंगे करते हैं और Next Next जो है यह lecture मैंने डिसकस कर दिया है आलदो लेकिन भी खत्म करना है काफी दिन हो गया ऐसी प्रेजेंट आज देखना है आपने की यह जितना भी यह खत्म हो गया जैसे Pre-Independence में Cooperative क्या थी कितनी कमेटी थी क्या लास थे क्या development हुई मैंने डिसकस कर दिया पोस्ट इंडिपेंडेंट्स में करो बार बार रिवाज करो जितना हो सकता इसमें कोईभी अडिशन होगी अक्तूबर के बाद में ने पड़ाया उसको रिवाज करो लेक्चर को बार बार देखो और जिन्होंने बुक के लिए उनके लिए बहुत बढ़िया आप आप MCQ practice करते रहे हैं, आल्दो हमने MCQ practice YouTube पर भी करने ही है, बट इसको ही revise करो जितना सकता और other section पर गुशो, जैसे geography है, उसको अच्छे से पढ़ो, history है उसको अच्छे से पढ़ो, quality है उसको अच्छे से पढ़ो, आल्दो आपका reasoning, reasoning से भी 7-8 question निकलेंगे वो भी पढ़ो, क्योंकि आपको all rounder बनना है न, ठीके, PhD तो करनी नहीं एक subject में, PhD करोगे तो फिर भाई PhD करनी थी, इदर क्यों आ रहे हो, समझे न, PhD नहीं करनी है, आपने सिर्फ point लेने हैं, जिसे अगर 30 मास का, 30 में से आपके 20 से 25 निकलें, ठीके, वैसी strategy चलनी है, अब quality अगर 10 नंबर किया है, यह 10 में से 7 नंबर आपके आने चाहिए, फिर selection है, हिस्ट्री है, अगर 10 नंबर आ रहे हैं, 10 में से आपके 6, 10 में से तो 9 नंबर आने चाहिए, फिर selection है, क्योंकि हिस्ट्री काफी easy होती है, ओके, economy के खाली current affair ही रहता है, उसमें कोई history, basic concept थोड़े से होने इतना भी आपके पास material होगा, जिसे cooperative का है, cooperative का 15 page से ज़्यादा आपके अपने personal notes नहीं होने चाहिए, 15 page, यह क्यों बोल रहा हूं में, क्योंकि आपकी कम से कम 7-8 section है, 7-8 section के अगर 10-10 page बनाओगे तो 100 pages तो वैसे बन जाएंगे आपके, ठीके, समझगे, और जब exam होगा, उससे पहले, दो दिन 100 pages ही आप revise कर सकते हो, revise करना है, जितना हो सकता उतना revise करें, ठीके, this is only for the motivation, purpose, next हम discuss करते है, present, जो cooperative society का constitution status क्या है, अब यह अगर वीडियो, corrupt होगी होगी, तो problem है, क्योंकि इसमें lecture record ज़्यादा देर तक होता नहीं है, जस्ट वेट देखता हूं कितन 45, अगर ही हो गया at lead, तो वही फिर से record करना पड़ेगा मेरे को, बगवान नहीं करना, क्योंकि काफी manage लगी है, जस्ट, present constitution status of cooperative society in India क्या है, आपने याद करना है, 97 constitution amendment act 2011 में आया, और इसने क्या क्या amendment की, part 9 b इनको include किया, और इसमें article है, 243 ZH से लेके 243 ZT तक, इसको insert किया गया और इसमें cooperative society word को जोड़ा गया है, ओके, next जो है, ये DPSP जो है, ठीके, constitution में status क्या है, इसका cooperative का, DPSP में जोड़ा गया है, इसको article 43 DPSP, part 4 में, ठीके, DPSP, part 4 में आता है, next जो है, right to firm cooperative society, a fundamental right under article 19 1C, ठीके, और schedule 7 में आता है, cooperative society, जो है, state list में आता है, लेकिन cooperation जो है, ये concurrent list में भी है, और concurrent list में कैसे है, बता दें आपको, देखो, कोई भी cooperative society है, जब more than one state में काम करती है, ठीके, उसमें क्या होता है, central government लाब ना सकती है, जब central government लाब नाएगी, central register काम करेगा उसमें, ठीके, तो central register को पाइंट कोन कर रहा है, more than one state में जैसे अमूल है, अमूल जो है, वो पूरे देश में चल रहा है, ठीके, हर एक state में, तो उनके लिए जो होता है, central register होता है, और central register को पाइंट में कोन करता है, central government, ओके, central government, और जब भी कोई चीज concurrent list में आती है, concurrent list में, ठीके, उसमें state भी लाब ना सकती है, और central government भी लाब ना सकती है, इसलिए, concurrent list बोला, अभी recently, जो है, corporation ministry भी बना दिये, ठीके, corporation के लिए, तो उसमें concurrent ही लिखा है, ओके, आल्दो अभी Supreme Court की judgment आई है, वो देखते हैं क्या होगा, लेकिन आपने अभी तक याद करना स्टेट लिस्ट में है ये, ठीके, जब भी आएगा, स्टेट लिस्ट, इंट्री नंबर 32, ओके, हम, just wait, ये आप खुद पढ़ लेना, ठीके, मैं सेंड कर दूँगा, अब इसमें एक टॉपी बचा है, सुप्रीम कोर्ड की जज्ज्मेंट, ये हम करन्ट अफेर, क्योंकि अभी निविज में चलेगा, और जब इसका करन्ट अफेर आगा, करन्ट अफेर में ये डाल दूँगा मैं, ठीके, कि सुप्रीम कोर्ड की जज्ज्मेंट किया, ये 97 Constitutional Amendment Act पे, ठीके, कौन-कौन सा पार करेंगे, क्योंकि जितना भी आता है, वो हम अक्तूबर में बढ़ेंगे, अगर आपको इस बुक पे, डिसकाउंट चाहिए, आप कितामेल जा सकते हैं, कितामेल जम्मू, पकाडंगा, ठीके, वहाँ पे मेरा नायम बोलना है, साहिल सार नहीं बेजा है, आपको डिसकाउंट मिल जाएगा, 430 या 350 तक बुक मिल जाएगी, सब, जितना भी आपका स्लेबर से, A to Z, ठीके, और पच्ची सो अब्जेक्टीव मतलब हो गया, कि आपके मार्क टेस्ट पूरे उद्री हो जाएगे, और 500 ज़्यादा MCQ, अगर आप चाहते हैं कि टाइम वेस्ट ना हो, सेव हो, तो आप जाओ और बुक खरीद लो, ओके, ठैंकी सो मच, मिलते हैं नेक्स लेक्चर में, तब तक के लिए, जाए हिंद, एंड गुड मॉर्निंग,